वेल्कम डिया पेसर अप सिंग आटव जौन दोस्तों आज की वीडियो जो मारे स्पैशली रहेगी के रिवोल्ट इलेक्ट्रिक बाइक का जो आर्वी 400 है उसमें दो वर्जिन है बेस और प्रीमियम उनमें डिफरेंस क्या है अगर इनका प्राइस की बात करें तो इनका रफ प्री फॉर हंडर्ड पर फ्री हंडर्ड पर इसके लाब हम दोनों का कंपैरिजन पर वीडियो डाल चुका हूं लेकिन ये बार बर मुझे कमेंट आरके सर इनका कंपैरिजन जूर कीजिए कि बेस और प्रीमियम में क्या फरक है तो बिल्कुल आज उसी पर वीडियो बेस और प्रीमियम उन में फरक है लेकिन उससे पहले एक वाद देख लेते हैं कि सेम क्या आपको स्टंडर्ड दोनों में क्या चीज मिलेगी बाइक का डिजाइन सेम रहेगा बैटरी पैक सेम रहेगा मोटर पावर सेम रहेगी बोथ बैक एंड फ्रंट एलेडी लाइट इस विद डी यर यह सब सेम रहेगा रिवोल्ट एप जो फीचर्ज हैं सभी आर्टिफिशन इंटेलिजन जिसको बोला जाए रहा है वो सब फीचर्ज आपको सेम मिलने वाले हैं डिज्टल इंस्ट्रूमंट क्लस्टर भी रहेगा सेम टायर साइज भी यहां सेम रहेगा स अठारा साधे अठारा हजार का फर्क निकल कर आ रहा है दोनों बाइक्स में तो इनमें हमें क्या एक्स्ट्रा मिलेगा टोटल सेवन पॉइंट्स है जो मेरे पास है प्राइस के इलावा जहां प्राइस बेस मोडल का 3499 इंटू 37 मंस के साब से 1,39,463 रफली 1,30,000 निकल कर साधे घाना भी का प्लस-Miénस है तो अथ बन आगां प्लस- daran है में क्या प्लस-मिनस है तो अभी तक सारा को ़िलियर कर पाए हम मेरे अभी तक माइंड में है इसके लावा कुछ कुछ और आपके माइंड में हो तो अधो को मैं पूझे पूंट में लूँट कर गका जल्दी स यह option दोस्तों आपको सिरफ premium version में मिलेगी, base version में आपको यह वाली option रही रहेगी, इस बात का आप ख्याल रखिएगा, number two, insurance, जहां आपको उन्हें free insurance की बात कही थी, zero miss के सब कुछ include है, लेकिन ऐसा दोस्तों कुछ नहीं है, आपका 3 साल का प्लान है, premium में आपको 3 साल की full प्लस 3 साल की third party मिलेगी, हाँ यह हम कहा सकते हैं कि आपका जितने साल का प्लान होतना सालों आपको cover करके दे दिया है, आगे 3 साल का और third party दिया है, लेकिन base में ऐसा नहीं है, आपको सिरो first year की full रहेगी, और 5 साल की third party insurance रहेगी, अगर आपको लगता है कि नहीं मुझे भी third party चाहिए तो उस case में यह हो जाता है, आप extra से उसको add on कर सकते हैं, इंशोरंस में आज के लिए flexibility आ गई है, वो के दिकत नहीं है, number three, जो 4G connectivity है दोस्तों वो free नहीं है, उसके भी charge आएगे, तीन साल के हिसाब से charge किया जाएगा, हर तीन साल बाद charge किया जाएगा, यह premium version में आपको free है, लेकिन अगर 300 की बात करें या 400 का based version है, इन दोनों में आपको तीन साल का 5000 mandatory यह आपको देना ही पड़ेगा charge, यह तीन साल का है तीन साल बात फिर से यह charge repeat होगा, जबकि premium में फिलाल यह free है, number four difference, immobilizer, दोस्तों यह safety feature है, एक अच्छा, इससे कोई भी आपको unknown key से या duplicate key से आपकी गारी को start नहीं कर पाता है, अगर इन केस वो start करने में सफल भी हो जाता तो फिर भी कुछ थोड़ा सा चल कर आपकी bike रुक जाती, यह safety features है जो कि सिरफ आपको premium version में मिलने वाला है, base version में यह भी feature आपको नहीं मिलेगा, नमबर 5 difference, remote key, जिसे हम lock, unlock, find mind scooter या remote काफी तकरिवन 50 foot दूर से भी आप इसको on off कर सकते हैं, यह सब features आपको smart key में मिलेगा, और यह भी आपको सिरफ premium version में मिलने वाला है, base में आपको simple mechanical key ही मिलेगी, नमबर 6, push start and stop button, यह भी आपको premium version में मिलेगा, base version में यह भी आपको नहीं मिलेगा, यह भी थोड़ा premium सा features है, आप कीजे, नमबर 7, जो last difference यहाँ है, artificial exhaust sound, जिस पर अभी तक एक, I think मैं इसको बड़ा point मानता था, कि first time है किस electrical vehicles में आपको, आपकी requirement के साफ से different, फिलाल यहाँ four types of sounds available करवाई गई हैं, बट आगे चलकर आप इसको वोल्ट एप के थूरू इसमें और भी extra डाल सकते हो, यह customized sound भी आप इसमें डाल सकते हो, यह option भी आपको आगे चलकर मिलेगी, फिलाल यह option सिरफ और सिरफ top premium version में आपको मिलेगा, 300 में या 400 के base version में आपको यह features नहीं मिलेगा, तो दोस्तों यह थे top seven difference, अगर आपको लगते हैं कि यह इन में से जरूरी है, फिर तो आप go for premium, फिलाल आपको एक्स्टर दिना पड़ेगा, यह रफली 5000 मंथली आपको एक्स्टर दिना पड़ेगा, जो अगर मैं बात करूँ, जो मुझे यहाँ पर ज़्यादा जरूरी लगते हैं, एक तो insurance, एक 4G connectivity, क्योंकि एक smart bike है, आगे चलकर और भी on the air updates, काफी कुछ इसमें एड़ होगा, company कुछ निया अपड़ेट करते हैं, तो वो भी on the air, गो फॉर प्रीमियम वर्जेंट साड़े 18,000 और आप इसको साड़े 18,000 मत देखिए, आपने सिर्फ 500 रुप एक्स्ट्रा मंतली देना है, आप सिर्फ यह देखे के मेरा 500 रुप एक्स्ट्रा मंतली अगर आपको वो जादा नहीं लगता, बिल्कुल मेरी सजेशन में पहले भी का है, अब भी कहा रहा हूँ, देन गो फॉर प्रीमियम जो टॉप मोडल अस पर जाईए, तभी टॉप एक जो फीलिंग आती है, इंटेलिजेंस बाइकी, स्मार्ट बाइकी, आपको क्गोन सा सुट करता है, आपकी रॉकरमेंट के साफ से, बिल्कुल हर किसी के अपनी रिक्वार्मेंट होता है, किसी के लिए 500 भी बहुत ज़्यादा है, और किसी के लिए 500 बिल्कुल माइने नहीं रखता, आज के लिए इतना ही वीडियो थिल लगए, झाल झाल